ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे HSBhardwaj YouTube channel पर। 16 फरवरी बड़ी पूर्णमासी, 16 फरवरी की बड़ी पूर्णमासी है और इस दिन बहुत ही अच्छा योग है। इस दिन लगभग 9 राशियां बहुत ही भाग्यशाली रहेंगी, जिसमें से 5 राशियों की जानकारी मैं आपको दे रहा हूं। 5 राशि वाले विशेष लाभान्वित रहेंगे। पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है। गंगा स्नान का विशेष महत्व होता है, पूजा पाठ का विशेष महत्व होता है, गौ माता की पूजा का विशेष महत्व होता है। इस दिन जो भी उपाय किए जाएं उनका कई गुना फल हमें प्राप्त होता है। भगवान विष्णु प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। इस दिन स्नान करते समय गंगा जल डाल करके स्नान करना चाहिए। उसके बाद में सूर्य देव को अर्घ देना चाहिए। सूर्य देव को अर्घ देने के बाद में फिर आप गौ माता का पूजन करें। गौ माता की पूजा करने से हर प्रकार के मनोरथ इस दिन पूरे हो जाते हैं। तुलसी पत्र, तुलसी माता की पूजा करें और तुलसी के पत्ते भगवान को अर्पण करने चाहिए। भगवान लड्डू गोपाल जी को स्नान कराएं, उसके बाद में उनको वस्त्र पहनाएं, उनके सामने दीपक जलाएं। तुलसी के पत्ते और केले का फल भगवान को अर्पण करें। उसके बाद में हाथ में जल लेकर के संकल्प करना चाहिए। देखो, आप नियम पूर्वक अगर सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हैं तो अवश्य ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। कोई भी मनोकामना आपके मन में हो, प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। भगवान विष्णु पुत्र धन सुख समृद्धि सब कुछ देते हैं। कैरियर अच्छा होता है बच्चों का, व्यापार अच्छा चलता है, नौकरी में प्रमोशन मिलता है। इस दिन गौ माता की पूजा करने से हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। मेष राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, मेष राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, वृश्चिक राशि, कुंभ राशि, ये 5 राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। 9 राशियों का योग बहुत ही अच्छा है, जिनमें से 5 राशि की मैं जानकारी आपको दे रहा हूं। साथ ही इस दिन खान पीन का विशेष रूप से ध्यान रखें। गौ माता को रोटी, गौ माता को रोटी, गुड़ और हरी दुर्वा इस दिन खिलानी चाहिए। इससे अच्छे योग बन जाते हैं। देखो, गौ माता की अमावस्या, पूर्णमासी और एकादशी, इन दिनों में गौ माता की पूजा जरूर करनी चाहिए। तो दोस्तों, आप ये उपाय करें, आपको लाभ मिलेगा। इसी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल घंटी के बटन को दबाएं हर वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए।